सब्सक्राइब कीजिए techno vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। फाइनली रियलमी वालों ने अपने Realme GT Neo 2 के अंदर Realme UI 4.0 based on Android 13 का स्टेबल अपडेट रोलिंग आउट करना स्टार्ट कर दिया है। और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है काफ़ी अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लिया है। और इस वीडियो में मैं इसी अपडेट के बारे में बताऊंगा कि आपको कौन-कौन से न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं, साथ ही क्या कुछ नए चेंजेस देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं इस अपडेट का कंप्लीट डिटेल बताने वाला हूँ दोस्तों, तो इसके लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर फीचर्स और बग्स वगैरह के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप डिवाइस डिटेल चेकआउट कर सकते हैं, जहाँ पर आपको ऊपर के साइड में ऑफिशियल वर्जन देखने को मिलता है और नीचे के साइड आपको Realme GT Neo 2 का मॉडल नंबर RMX3370 देखने को मिलता है। बात की जाए इस अपडेट के बेसिक इंफॉर्मेशन की, तो यहाँ पर आपको F.03 का न्यू अपडेट देखने को मिलता है। और इस अपडेट का जो साइज है, जो यूजर ऑलरेडी Realme UI 4.0 में है उनको 847.81 MB का देखने को मिलता है। और जिन यूजर को फर्स्ट टाइम Realme UI 4.0 का अपडेट देखने को मिलता है उसको यहाँ पर फाइव जी बी के आसपास का ये अपडेट देखने को मिल जाता है। और ये आपको Realme UI 4.0 based on Android 13 के अपडेट के साथ official version I mean stable update देखने को मिलता है। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच की, तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 13 देखने को मिलता है और फिफ्थ जनवरी 2023 के साथ latest enhance Android security patch देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे सिस्टम परफॉर्मेंस और उसके ओवरऑल सिस्टम स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो डायनामिक कंप्यूटिंग इंजन है उसको और भी बेटर तरीके से ऑप्टिमाइज और इम्प्रूव कर दिया है, जिससे कि जो system stability, speed, battery life और एप्स एक्सपीरियंस जो है और भी बेटर देखने को मिलता है। साथ ही किसी किसी यूजर को जो बीच बीच में लेगिंग इशू देखने को मिलता था उसको भी यहाँ पर फिक्स कर दिया है। यहाँ पर दोस्तों मेरे को अभी तक कोई भी लेगिंग इशू देखने को नहीं मिला है, लेकिन दोस्तों किसी किसी यूजर का कहना है कि उनको लेगिंग इशू देखने को मिल रहा है, पर मेरे डिवाइस में ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, home screen and lock screen के अंदर होम स्क्रीन मोड में यहाँ पर दोस्तों आपको दो मोड देखने को मिलता है, एक स्टैंडर्ड मोड और एक ड्रावर मोड। ड्रावर मोड में आपको कोई भी न्यू फीचर्स देखने को नहीं मिलता है, लेकिन दोस्तों आप जैसे ही स्टैंडर्ड मोड में क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको स्वाइप अप टू सर्च का न्यू फीचर्स देखने को मिल जाता है। जैसे ही इसे अप्लाई करते हैं तो आपका फोन जो है स्टैंडर्ड मोड में चला जाएगा और उसके बाद दोस्तों आप ऊपर के साइड स्वाइप करते हैं तो आपको यहाँ पर डायरेक्ट गूगल सर्च का ऑप्शन देखने को मिलता है। आप डायरेक्ट स्वाइप अप करके गूगल सर्च से कुछ भी सर्च कर सकते हैं। तो ये फीचर्स दोस्तों मेरे को काफी पसंद आया। आपको कैसा लगा दोस्तों आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, मोबाइल नेटवर्क के अंदर मोर सेटिंग में। यहाँ पर दोस्तों किसी किसी यूजर को 5G network का जो फीचर्स है, फंक्शन है, वो शो नहीं हो रहा है। और ये प्रॉब्लम दोस्तों किसी किसी यूजर को ही है, सभी यूजर को नहीं है। यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर मेरे डिवाइसेस में 5G network का फंक्शन या फीचर्स पूरा देखने को मिल रहा है, लेकिन किसी किसी यूजर को ये फीचर्स जो है शो नहीं हो रहा है। तो ये प्रॉब्लम भी अभी देखने को मिल जाता है। साथ ही दोस्तों किसी किसी यूजर को यहाँ पर नेटवर्क का प्रॉब्लम जो शो हो रहा था, बार बार अप डाउन हो रहा था नेटवर्क जो है, उसको यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको बेटर नेटवर्क परफॉर्मेंस और स्टेबल देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों वाईफाई कनेक्शन के अंदर। यहाँ पर दोस्तों किसी किसी यूजर को काफ़ी ज़्यादा वाईफाई कनेक्शन में दिक्कत होता था, कनेक्ट होने के बाद भी चलता नहीं था और बीच बीच में डिस्कनेक्ट वाला प्रॉब्लम हो जाता था। तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको बेटर वाईफाई कनेक्शन और परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों फिंगरप्रिंट के अंदर। यहाँ पर दोस्तों स्टेबल अपडेट से पहले जो फिंगरप्रिंट है वो काफ़ी फास्ट देखने को मिलता था, लेकिन दोस्तों स्टेबल अपडेट के बाद जो फिंगरप्रिंट है वो स्लो हो गया है। अभी जैसे ही आप फिंगरप्रिंट को टच करते हैं, फिंगरप्रिंट का जो स्पीड है वो स्लो हो चुका है। पहले बीटा अपडेट ट्रायल वर्जन में काफ़ी फास्ट था, लेकिन स्टेबल अपडेट आने के बाद जो है स्लो देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों किसी किसी यूजर का जो फिंगरप्रिंट है वो प्रॉपरली रिकॉग्नाइज नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से फोन अनलॉकिंग में प्रॉब्लम फेस होता है। साथ ही इनरोलमेंट करने के टाइम पर प्रॉपरली इनरोलमेंट नहीं हो पा रहा है, तो ये प्रॉब्लम भी किसी किसी यूजर को देखने को मिल जाता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों ब्राइटनेस बार का। यहाँ पर दोस्तों मैंने पहले भी आपको वीडियो बनाकर बताया है कि जो ब्राइटनेस बार है उसको ऑटो से ऑफ करने के बाद भी जो ब्राइटनेस बार है वो कम ज़्यादा होते रहता था, तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको बेटर ब्राइटनेस और ब्राइटनेस बार देखने को मिलता है। अभी दोस्तों आप ऑटो वाले ऑप्शन को बंद कर देते हैं और ब्राइटनेस बार को आप अपने अनुसार सेट करते हैं तो वो उतना में ही रहता है, वो आगे पीछे ऑटोमेटिक नहीं चलता है। तो ये प्रॉब्लम दोस्तों ट्रायल वर्जन और बीटा अपडेट से देखने को मिल रहा था, जिसको फाइनली इस अपडेट के साथ फिक्स कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों नोटिफिकेशन क्लियर का। दोस्तों मैंने पहले की वीडियो में भी आपको बताया है कि मैं जैसे ही लॉक ओपन करता था फिंगरप्रिंट से और नीचे की साइड से ही स्वाइप डाउन करता था नोटिफिकेशन को शो करने के लिए या देखने के लिए, तो जो नोटिफिकेशन आया रहता था वो क्लियर हो जाता था। तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स कर दिया है। पहले दोस्तों मैं यहाँ से स्वैप करता था, जो नोटिफिकेशन आया रहता था वो क्लियर हो जाता था, तो वो प्रॉब्लम भी यहाँ पर फिक्स हो चुका है। आपके में ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा था कि नहीं मिल रहा था, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों ऐप्स के अंदर। अगर दोस्तों आप वीडियो ऐप्स में वीडियो वगैरह देखते हैं तो उस टाइम पर अगर आप स्वाइप करते हैं या फिर स्वाइप के साथ वॉल्यूम अप डाउन वगैरह करते हैं तो उस टाइम पर आपको क्रेशिंग इशू देखने को मिलता था, तो उसको इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है वीडियो ऐप्स से वीडियो वगैरह या मूवी वगैरह देखने में। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों वॉल्यूम स्लाइडर में या फिर साइलेंट मोड में। यहाँ पर दोस्तों अगर आपका फोन साइलेंट मोड में रहता है तो उस टाइम पर कभी-कभी वॉल्यूम स्लाइडर या वॉल्यूम बटन जो है प्रॉपरली वर्क नहीं कर पाता था, जिसकी वजह से वॉल्यूम अप या डाउन करने में प्रॉब्लम फेस होता था। तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप फोन को साइलेंट करो या फिर वॉल्यूम अप डाउन करो तो आपको यहाँ पर कुछ भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर home screen and lock screen के अंदर swipe down on home screen में। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों पहले आपको सेल्फ और नोटिफिकेशन ड्रावर का ऑप्शन देखने को मिलता था, लेकिन दोस्तों इस अपडेट के बाद आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाता है, सेल्फ, ग्लोबल सर्च और नोटिफिकेशन ड्रावर का, जिसके थ्रू दोस्तों आप जो भी ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे आप उसके हिसाब से होम स्क्रीन को स्वाइप डाउन करेंगे तो आपको वहां पर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा।
जैसे आप सेल्फ का सिलेक्ट करते हैं तो होम स्क्रीन को स्वाइप डाउन करेंगे तो आपको सेल्फ का ऑप्शन देखने को मिलता है। ग्लोबल सर्च को सेलेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पर स्वाइप डाउन करेंगे तो आपको ग्लोबल सर्च का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और अगर आप नोटिफिकेशन ड्रावर को सेलेक्ट करते हैं तो आप स्वाइप डाउन करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन ड्रावर देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाता है जो कि पहले नहीं था। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो अगर दोस्तों आप चार्जिंग में लगाते हैं तो उस टाइम पर आपको प्रॉपरली चार्जिंग देखने को मिलता है, लेकिन अगर आप चार्जिंग से उसको अनपिन कर देते हैं या निकाल देते हैं तो उस टाइम पर भी आपको मैसेज शो होता है कि आपका फोन जो है चार्जिंग में कनेक्ट है। तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको चार्जिंग करने के टाइम पर बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों कैमरा के अंदर। अगर दोस्तों आप कैमरा यूज करते हैं फोटो वगैरह लेने के टाइम पर आपको लोकेशन का जो वाटर मार्क है वो शो नहीं होता था, तो इस फीचर्स को यहाँ पर ऐड कर दिया है। अभी दोस्तों आप सेटिंग में जाते हैं और वाटर मार्क से लोकेशन वाला फीचर्स को ऑन करते हैं तो आप जैसे ही फोटो लेते हैं तो आपको वाटर मार्क में वहां पर लोकेशन और स्टेट का वाटर मार्क देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों नोटिफिकेशन पैनल में। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपका जो नोटिफिकेशन पैनल है जिसमें जो दो बड़ा टोगल्स रहता है वो थोड़ा और भी बड़ा देखने को मिलता है। पहले दोस्तों वो थोड़ा छोटा देखने को मिलता था, लेकिन इस अपडेट के साथ पहले से थोड़ा हल्का बड़ा देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर नीचे की साइड बैटरी के सेक्शन में। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों पहले क्या होता था कि नाइट चार्जिंग के लिए ऑप्टिमाइज नाइट चार्जिंग वाला फीचर्स देखने को मिलता था, लेकिन यहाँ पर दोस्तों आपको वायर्स चार्जिंग करके ऑप्शन देखने को मिलता है। जनरली ये फीचर्स भी वही फीचर्स हैं, बस यहाँ पर नेम चेंज कर दिया है और न्यू फीचर्स के रूप में देखने को मिलता है। यहाँ पर देखेंगे वॉइस चार्जिंग के रूप में देखने को मिलता है और साथ ही एट नाइट, ऑल डे और ऑफ का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो इस अपडेट के साथ यहाँ पर ये वाला फीचर्स भी देखने को मिल जाता है। ये ऑप्टिमाइज नाइट चार्जिंग वाला ही फीचर्स हैं। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर नीचे की साइड एप्स के अंदर रिकवर सिस्टम एप्स में। यहाँ पर दोस्तों ये फीचर्स पहले भी था, लेकिन इस फीचर्स के अंदर अगर आप सिस्टम एप्स को अनइंस्टॉल कर देते थे तो अनइंस्टॉल करने के बाद भी इस फीचर्स में एप्स का लिस्ट शो नहीं होता था, आई मीन ब्लैंक देखने को मिलता था। तो इसको इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है। अब दोस्तों अगर आप किसी भी सिस्टम एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देते हैं तो आपको यहाँ पर उसका लिस्ट देखने को मिल जाता है, जिससे कि आप उसको फिर से इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आप यहाँ से रिकवर सिस्टम एप्स से इंस्टॉल भी कर सकते हैं। पहले शो नहीं होता था लेकिन अब देखने को मिल जाता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों आइकन पैक्स के अंदर। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आप किसी भी ऐप्स को लॉन्ग प्रेस करते हैं तो यहाँ पर आपको एडिट वाला न्यू ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पर देखेंगे मैं आइकन्स के ऊपर लॉन्ग प्रेस कर रहा हूँ और यहाँ पर स्क्वेयर वाला ऑप्शन को क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आपको ऐप्स का नेम चेंज करने और ऐप्स का आइकन चेंज करने का ऑप्शन देता है। जैसे ही ऐप्स का नेम चेंज करेंगे और आइकन्स के लिए आइकन्स के ऊपर पेंसिल का आइकन उसको क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको काफी सारे न्यू आइकन्स देखने को मिलता है, जिसे आप क्लिक करके आइकन्स को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं मैं यहाँ पर चेंज कर दिया हूँ। यहाँ पर दोस्तों आपको काफी सारे कस्टमाइजेशन वाला आइकन्स देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर रियलमी ने अभी इमेज वगैरह फोटो वगैरह को डालने के लिए ऑप्शन नहीं दिया है। मे भी हो सकता है आगे आने वाले अपडेट में आइकन्स के रूप में आप अपने फोटो इमेज वगैरह को भी डाल सकते हैं। अभी फिलहाल कुछ इतना ही थर्ड पार्टी आइकन्स देखने को मिलता है जिसे हम चेंज कर सकते हैं। ये फीचर्स दोस्तों काफी बेस्ट कस्टमाइजेशन फीचर्स देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। और ये फीचर्स दोस्तों मेरे को काफी पसंद आया। आपको कैसे लगा आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं इसका जो बैटरी परफॉर्मेंस है वो पहले से बेटर देखने को मिलता है। पहले ट्रायल वर्जन बीटा अपडेट में काफी ज्यादा बैटरी ड्रेनिंग और हीटिंग इशू देखने को मिलता था, तो उसको इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है। यहाँ पर मेरे को अभी बेटर बैटरी बैकअप और बैटरी यूजेज देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों जो हीटिंग इशू देखने को मिलता था वो भी यहाँ पर सही हो चुका है। लेकिन दोस्तों अगर आप चार्जिंग करते हैं तो इसका जो चार्जिंग स्पीड है वो सही देखने को मिलता है, बट चार्जिंग के टाइम पर आपको थोड़ा हीटिंग इशू देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर दोस्तों मैंने काफ़ी सारी यूजर से पता किया है तो किसी किसी यूजर को बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम अभी भी देखने को मिल रहा है, कोई कोई यूजर को ही देखने को मिलता है, सभी यूजर को देखने को नहीं मिल रहा है। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके गेम परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर जो गेम परफॉर्मेंस है वो पहले से बेटर देखने को मिलता है। पहले जो गेम में लेगिंग इशू, जीटर इशू देखने को मिलता था उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे गेम परफॉर्मेंस को ऑप्टिमाइज करके और भी बेटर इम्प्रूव किया है, जिससे कि अब आप गेम खेलते हैं, गेम प्ले करते हैं तो आपको बेटर स्मूथ और स्टेबल गेम प्ले देखने को मिलता है। बट यहाँ पर दोस्तों अगर आप गेम खेलते हैं तो आपको थोड़ा हीटिंग इशू देखने को मिल जाता है। बाकी जो ओवरऑल गेम का परफॉर्मेंस है वो काफ़ी स्मूथ देखने को मिलता है। तो ये रहा इस अपडेट का फुल रिव्यू। दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है, और अगर मिला है तो कौन-कौन से बग्स देखने को मिलता है आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।